नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। राजस्थान चुनाव को लेकर बड़ी चर्चाएं थी और लोगों का मानना था कि अब की बार जो राजस्थान की जनता है वो उस पुरानी परंपरा को जिसमें एक बार भाजपा और एक बार कांग्रेस पार्टी सरकार बनाती है उसे तोड़ने जा रही है, लेकिन एक बार फिर से वही होता हुआ दिखाई दे रहा है और राजस्थान में भाजपा की सरकार बनने जा रही है। अब जनता आखिर कांग्रेस पार्टी के पक्ष में लामबंद क्यों नहीं हो पाई? क्या जिस तरीके से अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच में खींचतान रही उसका असर इस चुनाव पर पड़ा और कांग्रेस पार्टी बहुमत हासिल करने में पिछड़ गई। बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार विपिन आर्य जी मौजूद हैं। विपिन आर्य जी ने rajasthan vidhansabha chunav में राज्य के कोने-कोने में जाकर अलग-अलग विधानसभा सीटों पर जाकर कवरेज करने का काम किया और जनता के मन को भली प्रकार से टटोलने का काम किया। विपिन जी, बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपका हिंदुस्तान 24 पर।
जी धन्यवाद मास्टर जी, विपिन जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और हिंदुस्तान 24 के जो दर्शक हमें देख रहे हैं उन सबका भी बहुत बहुत स्वागत है।
जिस तरीके से एक बात अब की बार निकलकर सामने आ रही थी कि अब की बार वो जो परंपरा चली हुई राजस्थान में आ रही है कि एक बार भाजपा एक बार कांग्रेस, उसे जनता तोड़ने का काम करेगी, यानी एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी वहां पर सरकार बनाने में कामयाब होगी, लेकिन हुआ फिर वही है। पहले कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, अब एक बार फिर से भाजपा की सरकार बनने जा रही है। तो मतलब जनता के मन को आपने टटोला है, तो जनता के मन में क्या था?
जी निश्चित रूप से मास्टर जी जो आप कह रहे हैं, जब मैं राजस्थान गया था यहाँ से तो अक्टूबर में 27-28 अक्टूबर को मैं वहाँ पहुँचा था, तब नामांकन की प्रक्रिया शुरू ही हुई थी। तो हम जैसे ही लोगों से बातचीत करते थे तो ज़्यादातर जो राजनीतिक विश्लेषक वहाँ के थे और जो वहाँ के वरिष्ठ पत्रकार थे उनसे भी हमारी बातचीत हुई, तो सब ये कह रहे थे कि राजस्थान का एक रिवाज रहा है कि भैरव सिंह शेखावत के बाद लगभग 35 साल से बीजेपी और कांग्रेस, बीजेपी और कांग्रेस, ये वहाँ चलता रहा लगभग। लेकिन इस बार लोग कह रहे थे कि शायद ये रिवाज टूटेगा और एक बार फिर से अशोक गहलोत की वापसी होगी सत्ता में और कांग्रेस फिर से मेजोरिटी के साथ सरकार बनाएगी, ऐसा कह रहे थे। लेकिन जब हम धीरे धीरे हम थोड़ा थोड़ा लोगों के बीच में गए तो जो, जो एस सी एस टी का वोट था उनके बीच में हम गए तो हमें भी ऐसा लगा कि जो सारा का सारा ही सिनेरियो चेंज हो रहा है और कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए मुश्किल होंगी राजस्थान में सत्ता में। वो जो रिवाज है राजस्थान का वो इस बार टूटेगा और राजस्थान में फिर से कांग्रेस ही हमें लग रहा था कि बहुमत में आएगी। लेकिन जो आज सुबह से जो रुझान आ रहे हैं एग्जिट पोल को भी वो तो एक तरह से झूठ नकार दिया है उन्होंने। और आप देखिए राजस्थान में किस तरह से एक बार फिर बीजेपी आ रही है और वो जो रिवाज है वो कायम रहा है, जो राजस्थान की परंपरा है। तो हमने वहां जाकर के लोगों से जो बातचीत की, कहीं ना कहीं जो सचिन पायलट और अशोक गहलोत जो मुख्यमंत्री हैं उनके बीच में जो विवाद चला, उससे भी वहां की जनता जिन्होंने कांग्रेस को भरपूर बम्पर वोट दिया था पिछली बार, और उसमें इस बात में कोई दो राय नहीं है कि सब लोगों से, युवाओं से हमने जब बात की, उनका कहना था कि सचिन पायलट के नेतृत्व पर उनको भरोसा था। उन्होंने कांग्रेस को इसलिए हाथ के पंजे का बटन दबाया था 2018 में कि सचिन पायलट युवा हैं और वो युवाओं की बात करते हैं, उनको निश्चित रूप से यहाँ का मुख्यमंत्री बनने का अवसर मिलेगा और वो हमारी जन भावनाओं के अनुरूप काम करेंगे। लेकिन जिस तरह से जो हाईकमान था वो बैकफुट पर रहा और अशोक गहलोत ने हाईकमान को हाईजैक कर लिया एक तरह से, और जिसलिए उनको कहते भी हैं भाई गहलोत साहब खुद भी कहते हैं कि मैं एक जादूगर हूँ, उनका जादू मैंने अपना जादू चला दिया। तो इस तरह के उन्होंने जो बयान दिए और जो वरिष्ठ नेता थे उनको अपने पाले में ला करके सचिन पायलट खेमे को एक तरफ कर दिया, वो सारी चीजें जनता ने खूब देखी और युवा भी उससे हताश निराश हुआ। और अब हमने देखा जब हम किसी सीट पर गए जहां सचिन पायलट की जनसभा हुई, खासकर मैं टोंक की बात करूं तो टोंक जो विधानसभा है वहां के लोगों का भी ये कहना था कि टोंक जिले की चार सीटों में से हम केवल सचिन पायलट जी के साथ उनकी विधानसभा पर उनके साथ रहेंगे, बाकी सीटों पर हमें कांग्रेस के वादों पर, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की गारंटी पर कोई भरोसा नहीं है। तो ये निश्चित रूप से जो सीएम गहलोत के द्वारा जो पिछली बार जो सत्ता में आने के बाद, बहुमत में आने के बाद जो खेल किया गया, जो जादू जिसको वो कहते हैं, उससे कहीं ना कहीं उनको नुकसान हुआ है और कांग्रेस हाईकमान जो चुप रही उसका नतीजा भी उनके सामने है।
मतलब जिस तरीके की बात निकलकर सामने आ रही थी और राजस्थान की जनता ये बोल भी रही थी कि सचिन पायलट से किसी प्रकार का कोई बैर नहीं और कांग्रेस और अशोक गहलोत तेरी खैर नहीं, मतलब वो उस पर जनता कायम रही।
जी। तेरी खैर नहीं, गहलोत की खैर खैर नहीं, बिल्कुल इसी नारे पे चलती रही जनता। बिल्कुल सही कह रहे हैं मास्टर जी आप। जिस जगह भी मैं गया लोग कहते थे सचिन पायलट की जनसभा खत्म होने के बाद कह रहे सचिन पायलट निश्चित रूप से अच्छे नेता हैं, ये विजनरी लीडर हैं, इन राजस्थान का भविष्य हम इन्हीं में देखते हैं। लेकिन लोग कह रहे थे कि अशोक गहलोत ने जो पिछली बार जो बहुमत में आने के बाद जो धोखा एक तरह से किया है, जो चीटिंग की है, उसका भी उनको खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और चाहे राहुल हो चाहे प्रियंका जी हो, वो रैली में आए, उन्होंने आपने देखा भी होगा कई जगह सचिन पायलट और गहलोत के पब्लिक के सामने ये संदेश देने का कोशिश की कि सब कांग्रेस का जो परिवार है वो राजस्थान में एक है। लेकिन जनता बहुत अंदर की चीजें जानती है, क्योंकि वहाँ की जो पब्लिक है सचिन पायलट के डायरेक्ट टच में है। सचिन पायलट का वहाँ कोई वीवीआईपी कल्चर नहीं है, वो डायरेक्ट लोगों के टच में रहते हैं, कनेक्ट रहते हैं। तो सब लोगों को सब चीज़ों का पता था। जिस तरह से उनको रोड शो के दौरान उनको पीछे करना, गहलोत साहब और उनके जो गोविंद सिंह डोटासरा प्रदेश अध्यक्ष हैं और उनके जो इर्द गिर्द के जो नेता हैं, तो मतलब गहलोत खेमा जिस तरह से पार्टी के बड़े नेताओं के, राहुल जी की और प्रियंका जी की रैलियों में जिस तरह से हावी रहता था, तो इन सब चीज़ों को पब्लिक वहाँ की वॉच करती रही और वोटर ने तय कर लिया कि टोंक में हम सचिन पायलट के साथ रहेंगे, लेकिन दूसरी ओर सीटों पर कांग्रेस को इस बार चोट देने का काम करेंगे। निश्चित रूप से इनको इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। सब आपके सामने आज के पूरे सारा नतीजा आपके सामने आ रहा है, इस तरह से हो रहा है।
विपिन जी, अब मेरा सवाल आपसे ये है कि 2018 में जिस तरीके से सचिन पायलट ने मेहनत करके कांग्रेस पार्टी के पक्ष में एक तरह से जन समर्थन को खड़ा किया और सरकार भी बनने में कामयाब हुई, तो जिस तरीके से अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच खींचतान होती रही, तो ये जो विधानसभा चुनाव हुआ है तो क्या सचिन पायलट से वो जुड़ा हुआ वोट खिसक कर भाजपा के पाले में जाकर खड़ा हो गया?
हाँ, निश्चित रूप से मास्टर जी ये भी हुआ है इस बार। पिछली बार आपने ठीक बात कही है, 2018 के विधानसभा चुनाव में अस्सी तिरासी सीटों की जो कांग्रेस का जो आंकड़ा था उसको सचिन पायलट अपनी चार साढ़े तीन चार साल की उनकी मेहनत, उन्होंने लगातार लगभग एक लाख किलोमीटर की यात्रा उन्होंने राजस्थान में की, बहुत जबरदस्त तरीके से नुक्कड़ सभाएं की और उस सीटों को बढ़ा करके सवा सौ सीटों तक सचिन पायलट लेकर के गए थे। तब कहीं कांग्रेस राजस्थान में सत्ता के आंकड़े को छू पाई थी, बहुमत में आई थी। लेकिन जब उसके बाद जो पूरा का पूरा वहाँ पॉलिटिकल ड्रामा आपने देखा राजस्थान में क्या हुआ, पहले उनको सीएम दो तीन दिन तक सीएम का नाम का ऐलान नहीं हुआ, कभी ये नाम कभी वो नाम, फिर बाद में सचिन पायलट को जन भावनाओं के विपरीत जाकर के हाईकमान ने उनको डिप्टी सीएम बनाया और फिर डिप्टी सीएम से भी उनको बाद में जिस तरह से नाटकीय ढंग से हटाया गया, वहां के युवा खासकर और जो राजस्थान का gurjar samaj, और मैं ये कहूंगा कि gurjar samaj ही नहीं, gurjar samaj के साथ मीणा समाज भी बहुत हद तक, और राजपूत समाज, ब्राह्मण, पालीवाल, बैरवा, सब जाति के लोग, मैंने उन लोगों से बातचीत की है अब जाकर के, तो सब लोगों ने ये कहा कि ये बहुत बड़ी एक चीटिंग थी। निश्चित रूप से सचिन पायलट की वजह से कांग्रेस यहाँ सत्ता में लौटी थी, नहीं तो कांग्रेस बीजेपी की नरेंद्र मोदी की इतनी लहर के बावजूद ये सौ का आंकड़ा भी नहीं छू पाते। तो उसका जैसे इस बार सचिन पायलट दोबारा से लोगों के बीच में गए तो लोगों में थोड़ी निराशा रही। बार बार लोगों की तरफ से यही सवाल आता रहा कि क्या पायलट साहब इस बात को पक्का कर सकते हैं कि वही सीएम होंगे या वही सीएम फेस होंगे, लेकिन पायलट साहब के पास भी कोई जवाब नहीं था। वो भी हमेशा सारे इंटरव्यूज में सब जगह सारे प्लेटफॉर्म पर यही कहते रहे कि पार्टी हाईकमान तय करेगा, कांग्रेस के अंदर सीएम कौन होगा, जिसको जो जिम्मेदारी मिलेगी वही काम करेगा। तो इसका फिर से मैसेज लोगों में वही जाता रहा कि पायलट साहब का सीएम बनना अभी कोई पक्का नहीं है। तो इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा दूसरा उन्हें ऐसा दिखाई दे रहा था कि एक मजबूत लीडर है, विजनरी लीडर है, पूरे देश में जो सकारात्मक बदलाव लोगों ने देखे तो उसको देखते हुए लोगों को मोदी पर भरोसा ज्यादा हुआ, क्योंकि वहां क्लियर है कि विधानमंडल दल का नेता जिसको चुना जाएगा तुरंत उसको मुख्यमंत्री बना देंगे, वहां कोई इस तरह का पॉलिटिकल ड्रामा नहीं होगा। तो इसलिए निश्चित रूप से ये तो हुआ है कि सचिन पायलट से भी इस बार लोग उतने प्रभावित नहीं हो पाए राजस्थान के अंदर।
मतलब जिस तरीके की चीटिंग सचिन पायलट के साथ हुई और उसके बाद अशोक गहलोत लगातार उनका अपमान करते रहे, तो वो बात कहीं ना कहीं जनता को चुभ गई और इस चुनाव में मन बना लिया जनता ने कि भाई सचिन पायलट से तो किसी प्रकार का हमारा कोई बैर नहीं है, लेकिन अब की बार कांग्रेस पार्टी और अशोक गहलोत को सबक सिखाना है।
करते रहे, बिल्कुल बिल्कुल चुभी है, बह रही है कांग्रेस हाईकमान और उसको सिखाना है।
मतलब ये बात जनता के दिमाग में थी क्या?
ये बिल्कुल यही सब जगह मैं आपको बताता हूँ, सीकर में गया, जयपुर ग्रामीण, जयपुर, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली और आपका ये भरतपुर, आपका बूंदी, जहाजपुर, भीलवाड़ा और बारा, कोटा, इन जिलों में मैं गया। तो यहाँ जब जनसभा कांग्रेस की खत्म होती थी, हमने कांग्रेस वाले जनसभा के बाद लोगों से पूछा, उन्होंने कहा पायलट साहब निश्चित रूप से बढ़िया नेता हैं, युवा हैं, लेकिन उन, इन बेचारों को क्या मिलेगा, इनको मुख्यमंत्री बनने नहीं देंगे बाद में। और गहलोत बड़े जादूगर हैं, गहलोत का ये राजस्थान के लोग कहते थे सब लोग कि भाई पायलट साहब आएंगे, उनके कहने से हम वोट दे देंगे, लेकिन उनको ये सीएम बनने नहीं देंगे।
हाईकमान जो है कुछ बोलेगा नहीं और गहलोत साहब का वहाँ पूरा जादू चलता है। तो ये निश्चित रूप से लोगों के दिमाग में पहले से ही इस बार रही। हालांकि पायलट साहब हर जगह, मैंने जैसा आपको बताया, वो कहते थे, आश्वस्त करते थे कि आप चिंता मत करिए, कांग्रेस की सरकार आ रही है, हम लोग सत्ता में आ रहे हैं और पार्टी हाईकमान जिसको भी देगा अवसर देगा, निश्चित रूप से वही आपकी भावनाओं के अनुरूप मुख्यमंत्री बनेगा। लेकिन इस बात पर लोगों को इस बार विश्वास उतना नहीं हुआ जितना पिछली बार था।
मतलब एक तरह से वहां पर चुनाव सचिन पायलट वर्सेस अशोक गहलोत हुआ।
हाँ, ये भी हुआ। आप जो कह रहे हैं, इस बार कमाल की बात ये देखिए कि कांग्रेस को अपने अंदर भी दो तरह के चुनाव लड़ने पड़े, जो मैंने महसूस किया। एक चुनाव तो कांग्रेस के अंदर ही चलता रहा, लोगों में गहलोत ज्यादा पसंद है लोगों की या सचिन पायलट, और आप देखेंगे कि पायलट साहब के जो कार्यक्रम थे, जो जनसभाएं थी, उनमें भीड़ ज्यादा दिखाई दी। और जो सीएम गहलोत है, हालांकि उनकी अपनी कोई अलग से ज्यादा बड़ी जनसभा नहीं हुई, वो ज्यादातर राहुल जी, प्रियंका गांधी जी के साथ सीएम गहलोत की जनसभा ही हुई, उनका एक दो जो रोड शो हुए वो उन्हीं के साथ हुए। लेकिन उनके अगर कंपेयर करें तो सचिन पायलट जी की जितनी भी जगह जनसभाएं हुई, सबसे ज्यादा डिमांड मैं कहता हूं आपको मास्टर जी, मध्य प्रदेश चुनाव में भी कांग्रेस के जितने स्टार प्रचारक थे उनमें सबसे ज्यादा सचिन पायलट की डिमांड मध्य प्रदेश में रही। और राजस्थान में भी जहां भी कांग्रेस को ये लगा कि वहां हम भीड़ नहीं जुटा पाएंगे, जहां या तो प्रधानमंत्री की रैली थी या प्रधानमंत्री की जनसभा के बाद एक दो दिन में माहौल बीजेपी में हो रहा था, तो कांग्रेस ने उसको काटने के लिए सचिन पायलट को प्रयोग किया। मैंने कई जगह देखा कि वहां सचिन पायलट पीपलू निवाई में, टोंक के बाहर भी बहुत जगह सचिन पायलट जी के कार्यक्रम लगाए गए, क्योंकि उनके कार्यक्रमों में बेतहाशा भीड़ उमड़ रही थी। लेकिन अंदर वही था सबके कि पायलट साहब को मुख्यमंत्री शायद ये नहीं बनने देंगे, तो इसलिए वोट कांग्रेस के पक्ष में रुक नहीं पाया।
मतलब डेवलपमेंट का किसी प्रकार का कोई मुद्दा नहीं था, बस सचिन पायलट का अपमान जो हुआ उसको उसका बदला जनता ने लेना था।
उसको लेकर के हाँ बिल्कुल बिल्कुल। डेवलपमेंट का जो आप बता रहे हैं, मुख्यमंत्री ने हालांकि आनंद फानन में आपने देखा भी होगा, 26 अक्टूबर को एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सात गारंटियां भी दी, पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर देंगे, स्कूटर मेरिट वालों को देंगे, अब इस फीस माफ कर देंगे, ये कर देंगे, पाँच हजार रुपये महिलाओं को बढ़ाकर दस हजार रुपये सालाना देंगे, तो वो जो उनकी किसानों के लिए कर्ज माफी की कई उन्होंने सात गारंटियां दी, लेकिन उन सात गारंटियों पर लोगों का ध्यान उस तरह से नहीं गया। हाँ, हालांकि ये जरूर है कि जो एस सी एस टी समाज का वोटर है वहाँ का, उसने थोड़ा कांग्रेस की तरफ चला, क्योंकि वो कुछ ऐसी उनको दिखाई दिया कि भाई हमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो राष्ट्रीय राजनीति है और अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति है उसकी तरफ वो ज़्यादा जाते नहीं दिखाई दिए। एस सी एस टी समाज जो रेगर, बैरवा, मीणा और जो वहाँ के छोटे जो आते हैं समाज में, दलित समाज जिनको कहें, वो लोग थोड़ा कांग्रेस की तरफ जरूर चले हैं, लेकिन वो ही जो आपको मैंने पहले बताया कि कांग्रेस उस तरह से लोगों को रोक नहीं पाई, उनकी गारंटी और वो तमाम चीज़ें फेल रही बीजेपी के और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने।
चलिए, तो वरिष्ठ पत्रकार विपिन आर्य जी को आपने सुना, जिन्होंने बड़े स्पष्ट तरीके से बताया कि आखिर क्यों राजस्थान में वो पुराना मिथक तोड़ नहीं पाई और क्यों कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।